हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारा आपके चैनल पे At Mix में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Indian spitz के बारे में। तो मोस्ट पॉपुलर डॉग ब्रीड है इंडिया में, मोस्ट ऑफली सबके पास आपको ये ब्रीड देखने को मिलेगी आपके यहाँ पे। बल्कि जो फेमस आप व्लॉगर जानते हैं सौरव जोशी, उनके पास भी है ये है डॉग ब्रीड। कई सारे मूवीज़ में ये डॉग ब्रीड आया। तो इनका Monthly cost क्या है, इनका प्राइस क्या रहेगा, वो सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले दो मिनट आप ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, आगे बढ़ने से पहले इनके आपको कुछ बेसिक नॉलेज बता देता हूँ, जिसके कारण आपको और भी इन डॉग के बारे में जानने को मिलेगा। तो Indian spitz के ओरिजिन की बात करो तो इनका ओरिजिन पूरी तरह से इंडिया से नहीं है, जर्मनी से कुछ स्पिट्स लाए से तो उनको मिला के इनका जो है ब्रीड किया गया था। ये डॉग ब्रीड काफ़ी लविंग नेचर के होते हैं, फ्रेंडली होते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं, घर में भी यहाँ वहाँ दौड़ेंगे। अगर आपका घर two B H K, one B H K small है और आपको एक अच्छा डॉग ब्रीड चाहिए स्मॉल टाइप का, तो ये Indian spitz काफ़ी ज़्यादा बेस्ट माना जाता है। अब बात करते हैं इनकी एवरेज हाइट के बारे में, तो जो मेल की होती है फोर्टी से लेकर फोर्टी फाइव सेंटीमीटर तक होती है और जो फीमेल की होती है वो थर्टी से लेकर फोर्टी सेंटीमीटर तक होती है। और इनकी जो वेट की बात करें तो ट्वेल्व से लेकर फिफ्टीन के जी तक इनका वेट हो सकता है और डिपेंड करता है आपके ऊपर कि किस तरह से आप उन्हें रख रहे हो, किस तरह से केयर कर रहे हो और किस तरह से आप उनको डाइट फॉलो कर रहे हो, उसके हिसाब से भी इनका वेट तय होता है। और गाइस, इनके कलर की बात करें तो ये आपको व्हाइट कलर में मिलेगा, ब्लैक एंड ब्राउन कलर में आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको कुछ ऐसे Mix कलर का आपको देखने को मिल रहा है तो आप ज़रूर से एक बार चेक कीजिएगा, वेरीफाई कीजिएगा कि आपको कोई Mix ब्रीड तो नहीं मिल रही है। और बहुत सारे लोग जैसे पॉमेरियन और Indian spitz को एक सेम डॉग ब्रीड मानते हैं, बट ऐसा नहीं है। उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखी, तो ऊपर आई बटन में आपको दे दूंगा। और इनका जो डाइट प्लान अगर आपको चाहिए Indian spitz का या पॉमेरियन डॉग ब्रीड का, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं इसके ऊपर आपको एक अच्छा डाइट प्लान बना दूंगा जो काफ़ी कम प्राइस में आप अच्छे से मेंटेन अपने डॉग को रख सकते हो। ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट डॉग ब्रीड होते हैं। इनको अगर आप कुछ एक चीज़ या घर के छोटे मोटे काम अगर सिखा देते हो तो काफ़ी ज़्यादा से कर लेते और काफ़ी एक्टिव रहते हैं, हमेशा खुश टाइप के रहते हैं। अगर आप घर पे आते हो तो आपके साथ काफ़ी अच्छे से टाइम स्पेंड करेंगे और आपको काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील होगा। छोटे बच्चों के साथ भी काफ़ी लविंग नेचर के होते हैं, इसलिए अगर आप फर्स्ट टाइम है अगर आप लेने की सोच रहे हो तो आंख बंद करके इन डॉग ब्रीड को ले सकते हो। काफ़ी ज़्यादा अच्छे डॉग ब्रीड माने जाते हैं। इनको अगर आप ट्रेनिंग दोगे तो काफ़ी अच्छे से ट्रेन भी होते हैं, वेल मेंटेन रहते हैं, सारे मौसम वेदर के हिसाब से काफ़ी अच्छे से ऑब्जर्व कर लेते हैं और जल्दी से बीमार भी नहीं पड़ते। इसलिए इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा एक अच्छे डॉग ब्रीड माने जाते हैं। इनकी प्राइस की अब बात करें तो इनके प्राइस काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट और आपको लो प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। Indian spitz की प्राइस जो चालू होती है जो नॉर्मली वो जैसे कि नौ हज़ार से लेकर बारह हज़ार या पंद्रह हज़ार तक भी चली जाती है। और अगर आप इसको अच्छे क्वालिटी का कहीं कहीं से ले रहे हो या इंपोर्ट कर रहे हो या फिर किसी के साथ पास से जैसे विथ पेपर ले रहे हो, चैंपियन लाइन का ले रहे हो, तो ऐसे में पंद्रह से लेकर अठारह या बीस तक भी इनका प्राइस जा सकता है। बट नॉर्मल आपको बहुत कम प्राइस में ये डॉग ब्रीड मिलेंगे। अगर कोई रिलेटिव हो या फिर किसी के पास फीमेल है तो वो आपको कभी कभार पाँच सात आठ आठ हज़ार के अंदर भी आपको ये डॉग ब्रीड देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं इनका मंथली खर्चे के बारे में। तो मंथली खर्चा इनका काफ़ी ज़्यादा कम आता है। अगर ये घर का खाना तो काफ़ी अच्छे से खा लेते हो, वेल मेंटेन भी रहते हैं, डाइट भी अच्छे से इनका आप रखोगे नॉर्मल तो भी चल जाएगा। तो इनका जो मंथली खर्चा है वो 2000 से लेकर 3000 तक आता है। अगर आप डॉग फूड, दही का खर्चा, छाछ का खर्चा और भी अदरवाइज छोटे छोटे खर्चे कैलकुलेट करते हो तो। अगर आप 2000 से कम खर्चा करना चाहते हो तो भी काफ़ी अच्छे से ये वेल मेंटेन रह सकते हैं। अगर आप जैसे कभी कभार बाहर ले जाते हो इनको, जैसे ग्रूमिंग करना या फिर कभी कभार इनको विटामिन या उसमें उसमें थोड़ा बहुत खर्चा आ सकता है पाँच सौ चार सौ रुपये का। और जैसे कि वैक्सीनेशन के ऊपर आपको हम जो ईयरली वो बारह सौ तेरह सौ रुपये खर्चा आ सकता है। और डिवॉर्मिंग तो आपको खास करनी है, उसके ऊपर दो सौ तीन सौ रुपये आपको अलग से पैसा लग सकता है। उसके साथ साथ अगर आपको घर में कुछ उनको छोटी मोटी चीज़ें लाते हो, टॉय वगैरह देते हो या फिर कुछ लाते हो डॉग फूड के साथ ग्रेवी वगैरह वगैरह, तो उसमें मंथली खर्चा आपको जैसे कि सौ रुपया डेढ़ सौ रुपया आपको आ सकता है, बट वो एक टाइम का खर्चा है। ऐसे तो काफ़ी ज़्यादा लो मेंटेनेंस डॉग ब्रीड वाली की बात करें तो Indian spitz काफ़ी अच्छे रैंक पे आ सकती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और लो मेंटेनेंस भी है। और गाइस जैसे अगर आपको कोई एक अच्छा वॉच डॉग चाहिए जो काफ़ी बार करके आपको अलर्ट करे, कोई घर में आया तो बताए, तो ऐसे में Indian spitz काफ़ी ज़्यादा अच्छा वॉच डॉग माने जाते हैं। ये जल्दी से बार करते हैं, उनकी स्पीड काफ़ी अच्छी होती है, तुरंत ही किसी का पीछा कर लेते हैं, कहीं से निकल जाते हैं, तो ये काफ़ी एक्टिव डॉग ब्रीड माना जाता है। तो उस हिसाब से भी आप इनके साथ जा सकते हो। हाँ, स्टार्टिंग के टाइम पे आपको इनको डॉग फूड देना पड़ेगा, सेरेलैक्स देना पड़ेगा, वेल मेंटेन रखना पड़ेगा। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आपको थोड़ा बहुत खर्चा आ सकता है, बट जैसे जैसे डॉग ब्रीड बड़ा होगा आपका खर्चा काफ़ी हद तक कम होता जाएगा। बट कभी कभार इसके ऊपर आपको थोड़ा बहुत खर्चा आ सकता है। बाकी ट्रैवल करना हो, कहीं जाना हो, ले जाना हो, छोटा घर है आपको तो भी काफ़ी इजीली मेंटेन रहता है। कहीं ले जाना हो तो भी आप आराम से इसको ट्रैवल करा सकते हो और काफ़ी अच्छे से भी ये डॉग ब्रीड रहता है। बस इनको डिसिप्लिन में और ट्रेनिंग आपको इनको खास देनी पड़ेगी ताकि अच्छे से डिसिप्लिन में रहे और आपकी बात माने, क्योंकि कभी कभार ज़्यादा लाड़ प्यार के कारण ये कभी कभार यहाँ वहाँ भागते हैं, दौड़ते, बात नहीं मानते, तो इसमें इनडिसिप्लिन जैसा हो जाता है, तो उसका आपको ध्यान देना है। तो गाइस आपको किसी की डॉग के ऊपर मंथली कॉस्ट के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे बताना, डाइट के ऊपर चाहिए तो वो भी मुझे बता देना। तो गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.